आज हम आ पहुँचे हैं सेंटर पार्क और सेंटर पार्क जो है वो जयपुर का सबसे बड़ा पार्क है। तो यहाँ पर हम आए हैं मॉर्निंग वॉक के लिए।
Hi guys welcome back in Get Fast Cook और आज हम आए हैं सेंटर पार्क और यहाँ पे मेरे हस्बैंड और मैं आपको पूरा पार्क अच्छे से विज़िट कराऊँगी तो आप बने रहिएगा ब्लॉग के लास्ट तक।
सेंटर पार्क शासन सचिवालय एसएमएस हॉस्पिटल स्टेडियम और हाई कोर्ट के पास में है। इस गार्डन की जो विशेषता है वो ये है कि 206 फुट ऊंचाई पर एक तिरंगा है। स्टैचू पत्थर के बने हुए हैं। ओपन एयर जिम है जो कि दो नंबर गेट और पाँच नंबर गेट के पास में है। जॉगिंग ट्रैक है जो कि चार किलोमीटर है। इंटरनल वॉकवे है। म्यूज़िकल फाउंटेन टेंपल है जो कि बालाजी का और कृष्ण भगवान का और शंकर भगवान का है। पब्लिक यूटिलिटी एरिया है और जो फ्लैग है वो तो अपने आप में ही यूनिक है। तो गाइस जयपुर का सबसे बड़ा पार्क होने के साथ साथ यहाँ पर काफ़ी अच्छे अट्रैक्टिव फीचर्स हैं जो कि मैंने आपको बताए हैं। इस पार्क में काफ़ी हरियाली थी गाइस और जो पक्षियों की आवाज़ थी वो काफ़ी दिल को सुकून दे रही थी। और यहाँ पे मैंने देखा गिलहरियाँ थी जो दाना खा रही थी, फिर क्वार्टर में घुस रही थी। और यहाँ पे काफ़ी अच्छा रनवे बना हुआ है, जिस पर लोग वॉकिंग करते हैं, रनिंग करते हैं। और एक वॉच भी है जो कि मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, देखिएगा, जो काफ़ी अच्छी लग रही थी पार्क में। समटाइम क्या होता है कि हमें पता ही नहीं चलता पार्क में टाइम क्या मतलब बातें करते करते तो हम देख सकते हैं। और जिन गैलरी की बात कर रही थी वो ये गैलरी हैं। और ये जो मैं पिक्स शेयर कर रही हूँ आपके साथ, ये है स्टैचू पत्थर के बने हुए हैं जो काफ़ी अच्छे लगते हैं दिखने में। और यहाँ पर ये सर्कल बना हुआ है। और जो तिरंगा है वो ये वाला तिरंगा है जो 206 फुट ऊंचाई पर है। यहाँ पर गोल्फ कोर्स है और पोलो खेलने के लिए भी मैदान है, जिसके बारे में मैं फिर कभी बताऊंगी। और गार्डन वॉकिंग करने के लिए काफ़ी अच्छी जगह है। यहाँ का जो सुबह शाम लोगों का तांता लगा रहता है और लोग यहाँ पर पोलो खेलने के लिए, फुटबॉल खेलने के लिए, क्रिकेट खेलने के लिए आते हैं, क्योंकि जयपुर में इस लेवल पे इतनी बड़ी स्पेस मिलना पॉसिबल नहीं है गाइस। तो आप भी एक बार ज़रूर विज़िट कीजिएगा, काफ़ी अच्छा पार्क है। अगर आप एक स्पोर्ट्समैन हैं तो आपके लिए तो ये बेस्ट स्पेस है कि आप अपना जो भी प्रैक्टिस है वो यहाँ पर आकर अच्छे से कर सकते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी ग्रीनरी है और जो पेड़ के पत्ते हैं वो काफ़ी हरे भरे हैं। देखिए आप कितनी शाइन है पेड़ के पत्तों में। और अब हमारी वॉकिंग हो चुकी है और अब हम जा रहे हैं घर। तो गाइस गर्मियाँ आ रही हैं तो गर्मियों में आप क्या कीजिएगा, समर फ्रूट काफ़ी अच्छे आ रहे हैं जिनमें शहतूत आ रहे हैं, खरबूजा आ रहा है, ककड़ी आ रही है, नारियल आ रही है, तो आप ये पीते रहिए। और गाइस अगर आप इस ब्लॉग में कुछ भी अच्छा लगा हो तो ज़रूर एक लाइक कीजिएगा और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में आप बता सकते हैं कि ब्लॉग में आपको क्या अच्छा लगा। Thank you so much, bye bye.